एलो फ्रेंट्स मैं स्यूशंकर सर्मा और कॉंसेट क्लियर का चोथा क्वेश्चन देखो भी ट्रिग्नोमेट्री का अगर मजा आ रहा है क्वेश्चन आपको अच्छे लग रहे हैं तो क्या करना है पता है तुम्हें शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है दोस्तों को बत देता हूँ आपको 10 थिट्टा दिया हुआ हमें इफ 10 2A इक्वल टू कोट A प्लस 60 तो हमें वेल्यू फाइंड करना है किसकी A की जान 2A is an acute angle acute angle का क्या मतलब होता है 90 से छोटा है तो 90 से छोटा है तो देखो हम क्या कर सकते हैं मैंने अभी आपको इससे पहले वाले concept clear question में बताया था कोई भी कोट 90 माइनस थिट्टा है तो क्या हो जाएगा 10 थिट्टा यही वाला use करेंगे हम यही वाली identities ठीक है तो देखो हम इसको change कर लें या फिर इसको दोनों में से एक को change कर लो या तो 10 को कोट में change कर दो या को 10 में दोनों values एक सी होंगी एक जैसी हो जाएगी तो 10 से 10 cut out हो जाएगा और values यानि algebraic values रह जाएगी तो देखो कैसे करना है यहाँ पर हम क्या करते हैं 10 ठीक है और 2a है ऐसे का ऐसा question है और इधर कोट को भी हम ऐसे का ऐसा लिख लेते हैं को बार question लिख लेते हैं ठीक है अब मैं क्या करता हूँ 10 को change कर देता हूँ 10 को change करने के लि या quote 90 minus theta क्या होता है 10 theta तो values equal होती है तो मैं इसकी जगा यह लिख लेता हूँ और आगे वाला इसे का ऐसा होतार लेता हूँ quote a plus 60 आया समझ में आप quote से quote cancel out हो जाता है और algebraic values equal हो जाती है 90 minus 2a बराबर किस के आगया a plus 60 के a एक साइड में करो यानि algebra value एक साइड में करो और numerical value एक साइड में तो 2a और minus 3a हो गया minus का और 60 उदर plus का है और 90 दर जाएगा तो minus का 30 रह जाएगा minus से minus का तो a equal to 10 समझ गे concept clear question simple question एक number पका ठीक है कोई doubt इसमें doubt हो तो comment करके बताएं और समझ में नहीं आया या आपको method अच्छा नहीं लगा तो भी आप हमें जरूर बताए ठीक है और अगर अच्छा लगा तो like करें और वो भी बताएं भाई अच्छा लगेगा तो भी बताओगे ना तभी तो और अच्छा improve करेंगे thank you friends मिलते है next concept clearing question में